नमस्कार, ये AKASHVANI है। अभी आप तादू याजो से समाचार सुनेंगे। पहले मुख्य समाचार। मणिपुर हिंसा और राजस्थान में महिलाओं के खिलाफ अत्याचार के मुद्दे पर राज्यसभा दिन भर के लिए स्थगित कर दी गई। हंगामे के बीच लोकसभा ने अंतर सेवा संगठन विधेयक और आईआईएम संशोधन विधेयक पारित किया। केंद्रीय गृह एवं सहकारिता मंत्री अमित शाह ने सहारा सहकारी समितियों के जमाकर्ताओं को दावा राशि हस्तांतरित की। उत्तराखंड में रुद्रप्रयाग ज़िले के गौरीकुंड में भूस्खलन के बाद चार लोगों की मृत्यु, पंद्रह लोग लापता। प्रियांशु रजावत और H S Prannoy Australian Open badminton tournament के पुरुष सिंगल्स सेमीफाइनल में प्रवेश किया। अब समाचार विस्तार से। मणिपुर में हिंसा और राजस्थान में महिलाओं के खिलाफ अत्याचार को लेकर सत्ता पक्ष और विपक्षी सदस्यों के बीच तीखी नोकझोंक के कारण संसद के दोनों सदनों की कार्यवाही आज भी बाधित हुई। मणिपुर को लेकर लोकसभा की कार्यवाही दो बार स्थगित की गई, जबकि राज्यसभा की कार्यवाही एक बार बाधित होने के बाद फिर दिन भर के लिए स्थगित कर दी गई। सुबह के स्थगन के बाद राज्यसभा की कार्यवाही 12 बजे जब दोबारा शुरू हुई, सत्ता पक्ष के सदस्य राजस्थान में महिलाओं के खिलाफ अत्याचार के मुद्दे पर चर्चा की मांग को लेकर नारेबाजी करने लगे। सदन में सत्ता पक्ष के नेता पीयूष गोयल ने कहा कि राजस्थान के मुद्दे पर नियम एक सौ छिहत्तर के तहत तुरंत चर्चा की जानी चाहिए। विपक्ष के नेता मल्लिकार्जुन खड़गे ने मणिपुर पर नियम दो सौ सड़सठ के तहत चर्चा की मांग उठाई। सत्ता पक्ष और विपक्ष के सदस्यों के बीच तीखी नोकझोंक के कारण सभापति जगदीप धनखड़ ने सदन की कार्यवाही दिन भर के लिए स्थगित कर दी। सुबह लोकसभा की बैठक शुरू होते ही कांग्रेस, द्रमुक, तृणमूल कांग्रेस, जनता दल यूनाइटेड और अन्य विपक्षी दल के सदस्यों ने मणिपुर के मुद्दों पर सदन में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के बयान की मांग करते हुए शोर शराबा शुरू कर दिया, जिस पर अध्यक्ष ने सदन की कार्यवाही दोपहर 12 बजे तक के लिए स्थगित कर दी। दोपहर 12 बजे से सदन की कार्यवाही दोबारा शुरू हुई और इस दौरान अंतर सेना संगठन कमान नियंत्रण और अनुशासन विधेयक 2023 और भारतीय प्रबंधन संस्थान संशोधन विधेयक 2023 अल्प चर्चा के बाद पारित कर दिया गया। इसके साथ ही राष्ट्रीय अनुसंधान फाउंडेशन विधेयक 2023 भी सदन में पेश किया गया। इस बीच विपक्षी सदस्य मणिपुर पर चर्चा की मांग को लेकर शोर शराबा करते रहे और सदन की कार्यवाही बारह बजकर पचास मिनट तक के लिए स्थगित कर दी गई। लोकसभा ने आज हंगामे के बीच अंतर सेवा संगठन कमान नियंत्रण और अनुशासन विधेयक 2023 पारित कर दिया है। ये विधेयक अंतर सेवा संगठनों के कमांडर इन चीफ या ऑफिसर इन कमान को उनकी सेवा के बावजूद कमान के तहत सेवा कर्मियों पर अनुशासनात्मक तथा प्रशासनिक नियंत्रण रखने के उद्देश्य से सशक्त बनाने के लिए है।
विधेयक के प्रावधानों के अनुसार केंद्र सरकार एक अंतर सेवा संगठन का गठन कर सकती है, जिसमें तीन सेनाओं में से कम से कम दो कर्मी उपस्थित हों। विधेयक को रखते हुए रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने कहा कि सरकार सशस्त्र बलों को बेहतर बनाने के लिए लगातार कदम उठा रही है और ये कानून बदलाव की दिशा में एक महत्वपूर्ण कदम है। उन्होंने कहा कि विधेयक सशस्त्र बलों में एकीकरण और संयुक्तता को बढ़ावा देगा तथा इससे अंतर सेवा संगठनों में अनुशासन बेहतर होगा। लोकसभा ने आज हंगामे के बीच भारतीय प्रबंधन संस्थान संशोधन विधेयक 2023 को पारित कर दिया। इस विधेयक के माध्यम से भारतीय प्रबंधन संस्थान अधिनियम 2017 में और संशोधन किए जाएँगे। विधेयक के अनुसार भारतीय प्रबंधन संस्थानों को राष्ट्रीय महत्व का संस्थान घोषित किया जा रहा है और साथ ही यह राष्ट्रपति को अधिनियम के अंतर्गत आने वाले प्रत्येक संस्थान के विजिटर के रूप में नामित करता है। विधेयक को रखते हुए शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने कहा कि सरकार का आईआईएम की एकेडमिक स्वायत्तता में हस्तक्षेप करने को कोई इरादा नहीं है। उन्होंने कहा कि ये विधेयक प्रबंधन की जवाबदेही तय करने के लिए लाया गया है। भाजपा के जगदम्बिका पाल और वाईएसआरसीपी के कृष्ण देवरायलू लावू ने विधेयक पर संक्षिप्त चर्चा में भाग लिया। चर्चा के दौरान भारतीय जनता पार्टी के सांसद राज्यवर्धन सिंह राठौर ने विधेयक का समर्थन करते हुए नरेंद्र मोदी सरकार ने हमेशा से सशस्त्र बलों और देश के सुरक्षा तंत्र की आवश्यकताओं को प्राथमिकता दी है। उन्होंने कहा कि सरकार ने वन रैंक वन पेंशन का वादा पूरा किया है। बहुजन समाज पार्टी के रितेश पांडे ने भी विधेयक पर अपने विचार रखे। केंद्रीय गृह और सहकारिता मंत्री अमित शाह ने आज नई दिल्ली में सहारा रिफंड पोर्टल के माध्यम से सहारा समूह की सहकारी समितियों के जमाकर्ताओं को उनकी दावा राशि हस्तांतरित की। इस अवसर पर श्री शाह ने कहा कि अगर सहकारिता आंदोलन को मजबूत करना है तो सहकारिता के प्रति लोगों का विश्वास भी मजबूत करना होगा। उन्होंने कहा कि कभी कभी कुछ ऐसी घटनाएं होती है जिससे लोगों का विश्वास डगमगा जाता है। लोगों की जमा राशि को सुरक्षित करना और वापस दिलाना प्रशासन की जिम्मेदारी है। केंद्रीय मंत्री ने कहा कि नरेंद्र मोदी सरकार सहारा की चार सहकारी समितियों में जमा लोगों का पैसा उनसे वापस दिलाने के लिए प्रतिबद्ध है। उन्होंने कहा कि जब सहकारिता मंत्रालय का गठन हुआ था तब उसके सामने कई चुनौतियां थी। श्री शाह ने कहा कि सरकार प्राथमिक और राष्ट्रीय स्तर पर सहकारी समितियों के ढांचे को मजबूत करने, कृषि से लेकर मछुआरों से जुड़ी सभी सहकारी समितियों का समय पर गठन और पहले से बनी समितियों में बदलाव लाने और उनमें विश्वास बहाल करने का काम कर रही है। उन्होंने कहा कि सहारा की चार सहकारी समितियों में करोड़ों लोगों की जमा पूंजी लगभग डूब चुकी थी। सरकार ने इस इसे बचाने का प्रयास किया है। श्री शाह ने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का मानना है कि देश के हर गरीब व्यक्ति के अधिकारों की रक्षा होनी चाहिए। उन्होंने कहा कि ये लोगों का अधिकार भी है कि उन्होंने जो पैसा निवेश किया है, वो इन्हें वापस मिले। सहकारिता मंत्री ने कहा कि नरेंद्र मोदी सरकार गरीबों और मध्यम वर्ग के लोगों को सभी सुविधाएँ मुहैया कराने का काम कर रही है। उन्होंने कहा कि सहारा सोसाइटी में निवेशकों का डूबा पैसा वापस दिलाने में सहकारिता मंत्रालय को बड़ी सफलता मिली है। श्री शाह ने कहा कि आज निवेशकों को उनके बैंक खाते में दस दस हजार रुपये ट्रांसफर किए गए हैं। आने वाले समय में सरकार निवेशकों की पूरी जमा राशि लौटाने में सफल रहेगी। पंचानवे देशों का प्रतिनिधित्व करने वाले विश्व बैंक समूह के 11 कार्यकारी निदेशकों ने कल अपनी भारत यात्रा के दौरान नई दिल्ली में केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन से मुलाकात की। वित्त मंत्रालय ने एक ट्वीट में कहा कि कार्यकारी निदेशकों ने दो तक भारत के विकसित बनने की महत्वाकांक्षा में परिवर्तनकारी सुधारों और निजी क्षेत्र के भागीदारी से सक्षम सभी क्षेत्रों में तेज गति से विकास करने की सराहना की। वित्त मंत्री सीतारमन ने कहा कि भारत सभी समुदायों के लिए समान विकास उपलब्ध कराकर, समान विकास के लिए समुदायों को सशक्त बनाकर गरीबों के लिए अवसर पैदा करने पर जोर दे रहा है। उन्होंने कहा कि 2014 के बाद से भारत में लाए गए सुधारों ने भारत में योजना के विकेंद्रीकरण को मजबूत किया है, जिससे राज्य महत्वाकांक्षी विकास के लक्ष्य को निर्धारित करने और अपनी क्षमता के अनुसार प्रदर्शन करने में सक्षम हुए हैं। उन्होंने इस बात पर भी जोर दिया कि भारत वैश्विक संप्रभु ऋण, गोलमेज सम्मेलन, बहुपक्षीय विकास बैंकों को सुधार, क्रिप्टो नियमों और डिजिटल सार्वजनिक बुनियादी ढांचे पर अग्रणी भूमिका निभा रहा है। वित्त मंत्री ने कहा कि भारत को अपने विकास के अनुभव को साझा करने और उन देशों की क्षमता का निर्माण करने में खुशी होगी जो भारत के अनुभव से लाभ उठा सकते हैं। विश्व बैंक के कार्यकारी निदेशकों ने भारत की राजनीतिक नेतृत्व की भी सराहना की। केंद्रीय स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्री डॉक्टर मनसुख मांडविया ने बताया कि देश में आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना के तहत कुल 24 करोड़ 30 लाख आयुष्मान कार्ड बनाए गए हैं। लोकसभा में एक प्रश्न के उत्तर में डॉक्टर मांडविया ने कहा कि इस साल जुलाई तक योजना के तहत कुल पाँच करोड़ तैंतालीस लाख अस्पताल में दाखिले को मंजूरी दी गई है। उन्होंने कहा कि इस योजना के लिए छियासठ हजार सात सौ तिरसठ करोड़ रुपए की राशि मंजूर की गई है। ये योजना पूरी तरह से कैशलेस उपचार के प्रावधान के साथ एक वर्ष के लिए प्रति परिवार पाँच लाख रुपए का स्वास्थ्य कवर प्रदान करती है। सरकार ने कहा है कि देश में दस लाख आशा कार्यकर्ता बच्चों का स्वास्थ्य बेहतर करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभा रहे हैं। लोकसभा में आज प्रश्नकाल के दौरान पूरक प्रश्नों का उत्तर देते हुए केंद्रीय स्वास्थ्य राज्य मंत्री भारती पवार ने ये जानकारी दी। उन्होंने कहा कि बच्चों के टीकाकरण पर विशेष तौर पर ध्यान दिया जा रहा है। स्वास्थ्य राज्य मंत्री ने ये भी कहा कि देश भर में 18 वर्ष तक के बच्चों को तपेदिक, पोलियो और खसरा जैसे रोगों से बचाने के लिए पूरे देश में टीकाकरण अभियान चलाए जा रहे हैं।
उत्तराखंड के रुद्रप्रयाग ज़िले में ज़िले के गौरीकुंड के पास कल देर रात मूसलाधार बारिश और भूस्खलन की चपेट में आने से चार लोगों की मृत्यु हो गई। इस हादसे में पंद्रह लोग अब भी लापता हैं। राष्ट्रीय आपदा मोचन बल, राज्य आपदा मोचन बल, पुलिस और तहसील प्रशासन के दल राहत और बचाव अभियान में जुटे हैं। क्षेत्र में लगातार हो रही मूसलाधार बारिश के चलते राहत और बचाव कार्यों में परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। इस बीच मौसम विभाग ने टिहरी, देहरादून, पौड़ी, बागेश्वर, चंपावत, नैनीताल, उधम सिंह और नगर और हरिद्वार में अगले 24 घंटों के दौरान कहीं कहीं भारी से बहुत बारिश होने की संभावना जताई है। प्रियांशु रजावत और एच एस प्रणॉय सिडनी में ऑस्ट्रेलियन ओपन बैडमिंटन टूर्नामेंट के पुरुष सिंगल्स सेमीफाइनल्स में पहुँच गई है। प्रियांशु ने क्वार्टर फाइनल्स में वरिष्ठ बैडमिंटन खिलाड़ी किदाम्बी श्रीकांत को 21-13, 21-8 से पराजित किया। इसी के साथ ये समाचार बुलेटिन समाप्त हुआ। नमस्कार।